Greetings to all. Myself, Dr. Leenta Arora, Assistant Professor, Department of Botany, Government PG College Baran, Rajasthan. Today we are going to study about shisham plant. बच्चों, आज हम शीशम पादप के बारे में स्टडी करेंगे। शीशम प्लांट की climatic condition, botanical description, ecological condition, उसकी इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस के बारे में आज हम स्टडी करेंगे। इससे पहले मैंने आपको वुड के जनरल करेक्टर बताए थे। इसके साथ साथ टीक वुड के बारे में और टीक प्लांट के बारे में आपको डिटेल में स्टडी करवाई थी, आपने पढ़ ली होगी बच्चों ये सब। आज हम शीशम पादप के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। शीशम बच्चों, आपने देखा होगा हम राजस्थान के निवासी हैं। बारह ज़िले में, अपन बारह ज़िले में ही आते हैं। अगर हम अपना कॉलेज बारह ज़िले में है तो बारह में ही अपने कॉलेज में ही शीशम के कई प्लांट्स लगे हुए हैं। तो शीशम क्या है? टिम्बर की दृष्टि से शीशम एक इकोनॉमिकली इम्पोर्टेंट प्लांट है। भारत में शीशम व काला शीशम काष्ठ की दृष्टि से अधिक महत्वपूर्ण है। डलबर्ज, इसका बॉटनिकल नेम क्या है? Dalbergia sissoo. Classification, botanical name Dalbergia sissoo. Classification of Dalbergia sissoo, kingdom Plantae, division Magnoliophyta, class Magnoliopsida, order Fabales, family Fabaceae. इसका पुराना नाम क्या है बच्चों? लेग्यूमिनोसी इसका पुराना नाम है, लेकिन अब इसको वर्तमान में स्कूल को फेबेसी के नाम से जानते हैं। Genus Dalbergia, species sissoo. Scientific name, botanical name क्या है इसका? डलबर्जिया सीसो। लोकल नेम क्या है इसका? सीसो और शीशम। Useful organ, useful plant part क्या है इसका? वुड, लकड़ी हमारे लिए इसकी यूजफुल होती है। फैमिली क्या है इसकी? Fabaceae family.
शीशम डलबर्जिया की कई जातियां जो हैं इमारती काष्ठ के स्रोत के रूप में उगाई जाती हैं। भारत में शीशम व काला शीशम प्रमुख रूप से इमारती काष्ठ के रूप में उगाई जाती है। शीशम का उत्पत्ति स्थल उप हिमालय क्षेत्र माना गया है। Dalbergia sissoo. It is also commonly known as North Indian rosewood. इसको नॉर्थ इंडियन रोजवुड के नाम से भी जाना जाता है। It is a fast growing tree. ये तेज़ी से उगने वाला पेड़ है। It is native to the Indian subcontinent and southern Iran. शीशम का उप हिमालय क्षेत्र का मुख्य पादप माना गया है। It is hardly it is hardy deciduous rose rosewood tree. It is a long crooked tree and it has leathery leaves with whitish और पिंकिश फ्लावर. इसकी जो पत्तियां होती हैं, लेदरी लीव्स होती है, जिसपे कि सफ़ेद या गुलाबी रंग के फूल आते हैं। Scientific classification, it is a belong to class kingdom Plantae and order Fabales. It is belong to family Fabaceae and genus Dalbergia. Common name, इसका कॉमन नेम क्या है? एक बार क्लासिफिकेशन फिर रिपीट कर सकती करती हूँ बच्चों में। Botanical name Dalbergia sissoo, kingdom Plantae, order Fabales, family Fabaceae, genus Dalbergia. Common name, the common name of Dalbergia sissoo are sissoo, tehli और टाली। इसका कॉमन नेम क्या है? सिसु है, टहली है, टाली है, ये इसके कॉमन नाम है। और कॉमन नाम है इसके ये। और शीशम, सिसो, शीशम। In India it is known as Biradi and Siso, and in Afghanistan it is known as Shiva. In Persian it is known as Jag. Bharat में इसको बिराडी और सीसू के नाम से जानते हैं। अफ़गानिस्तान में इसे शिवा के नाम से जाना जाता है और पर्शियन में इसको जैक के नाम से जाना जाता है। It is the state tree of India's Punjab state. ये पंजाब स्टेट का ये स्टेट ट्री है, स्टेट ट्री है। It is the provincial tree of Pakistan Punjab province. Dalbergia sissoo has a great commercial importance and its wood is commonly known as shisham और शीशम। शीशाम और शीशम। डलबर्जिया सीसो की जो वुड है उसकी बहुत ज़्यादा कमर्शियली इकोनॉमिकली ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। हैबिटेट पे आते हैं हम। Dalbergia sissoo is native to the foothills of the Himalayas. शीशम की उत्पत्ति स्थल मुख्यतः हिमालय क्षेत्र, पंजाब व आसाम है। भारत में पंजाब, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, आसाम में इसको व्यापक रूप से उगाया जाता है। अन्य राज्यों में भी इसके वृक्ष राजमार्गों के किनारे पर आसानी से देखे जा सकते हैं और आमतौर पर उगाए जाते हैं। डलबर्जिया को इमारती काष्ठ के रूप में उगाया जाता है, जिसमें Dalbergia sissoo, Dalbergia latifolia, Dalbergia melanoxylon, Dalbergia nigra आदि प्रमुख इसकी स्पीशीज़ हैं। भारत में शीशम व काला शीशम प्रमुख रूप से इमारती काष्ठ के रूप में उगाई जाती है। शीशम का उत्पत्ति स्थल उप हिमालय क्षेत्र, सब हिमालय रीजन माना जाता है। भारत में शीशम तथा काला शीशम को पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल तथा असम में व्यापक स्तर पर उगाया जाता है। इसके अतिरिक्त यह मध्य भारत, गुजरात में भी उगाया जाता है।
The temperature is its native range average 10 to 40 degree but varies from just below freezing to nearby 50 degree centigrade. It can withstand average annual rainfall up to 2000 millimeters and drought of 3 to 8 months. Seedling are intolerant of shade. ये तो इसकी हैबिट हो गई। अब हम इसके मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर्स, बॉटनिकल करेक्टर पे आते हैं। डलबर्जिया सीसू का पादप काफ़ी बड़ा पर्णपाती वृक्ष होता है, जिसकी ऊंचाई 15 मीटर तथा स्तंभ का घेरा 2 से 3 मीटर तक का हो सकता है। क्या है डलबर्जिया सीसू का पादप? काफ़ी बड़ा पर्णपाती वृक्ष होता है, डेसिडुअस ट्री है, जिसकी ऊंचाई 15 मीटर तथा स्तंभ का घेरा 2 से 3 मीटर तक हो सकता है। छाल 12.7 मिलीमीटर मोटी, घूसर, खंडित व खुरदरी होती है। रस कास्ट जो होती है, भारी लेयर जो होती है वो कम मोटी जबकि तथा सफ़ेद, जबकि अंतःकाष्ठ जो अंदर की लेयर होती है, हार्टवुड जो होती है, अंतःकाष्ठ होती है, वो कठोर, सुनहरी भूरी, भारी व विस्तृत छिद्रल होती है। इसमें वार्षिक वलय अस्पष्ट होती है। लीव्स पे आते हैं हम इसके। Leaves are alternate and odd pinnately compound, 3 to 5 leaflets each. Leaflets are broadly oval and leaf shedding in January to March. इसकी पत्तियाँ संयुक्त विषम पिच्छाकार, इसकी पत्तियाँ संयुक्त होती हैं और विषम पिच्छाकार होती हैं, जिसपे 3 से 5 पर्णक युक्त होती हैं तथा पर्णक चौड़े तथा अंडाकार होते हैं। Flowers, flowers are yellowish white. Flowers are yellowish white flowers are borne in bunches, panicle in the leaf axis and appear between March to May. इसके पुष्प छोटे होते हैं, हल्के पीले रंग के तथा अक्षीय पेनिकल, एक्सिलरी पेनिकल में विकसित होते हैं।
पुष्प हल्के, सूक्ष्म, पुंकेसर दस, एक संगी होते हैं। अब हम इसके फल पर आते हैं। Fruits, yellow brown pods they turn dark brown as they ripe in December to January. फल इसके चपटे, एक से तीन बीज युक्त शिम्ब कहलाते हैं, पोट कहलाते हैं। फल पतले, संकरे, अस्फट अस्फुटनशील, सपक्ष विंग्ड शिम्ब होते हैं, पोट्स कहलाते हैं, जो जनवरी, दिसंबर जनवरी में राइप होते हैं। सीड्स, किडनी शेप्ड सीड्स, इसके सीड्स जो होते हैं वो किडनी शेप्ड होते हैं। Do not naturally split from the pods which droop off the tree. एक बार हम फिर इसकी मार्फोलॉजी के बारे में स्टडी करते हैं। A deciduous tree often with crooked trunk and light crown. Normally the tree attain a height of about loots a girth of 8 feet and clear bole up to 35 feet. It occurs throughout the sub-Himalayan tract from Ravi to Assam, ascending up to 5000 feet. It is extensively cultivated in Punjab, Uttar Pradesh, Bengal and Assam. ये आपको बच्चों ये प्लांट आपने देखा होगा, आपके आसपास रोड किनारे ये पादप लगते हैं, तो ये आपने इसको देखा भी होगा, आपका ध्यान गया होगा। शीशम क्या है? आर्द्र जलवायु का पादप है तथा समुद्र तल से 1000 मीटर ऊंचाई पर सामान्यतः उगता है। ये पादप मुख्यतः नदियों के किनारे, खेतों में बहुतायत में उगता है। इससे सड़क के दोनों ओर तथा बागानों में भी छायादार वृक्ष के रूप में बहुतायत में लगाया जाता है। शीशम का प्रवर्धन जो होता है वह बीजों द्वारा होता है अथवा या तो बीजों द्वारा होता है अथवा वर्षा ऋतु में कलम रोपण द्वारा किया जाता है। बीजों से प्रवर्धन के लिए पहले क्यारियों में पौध तैयार की जाती है। दो से तीन फुट लंबे पौधे को गड्ढों में रोप देते हैं। बीस से पच्चीस वर्ष की आयु में वृक्षों से काष्ठ प्राप्त कर ली जाती है।
अब इसकी वुड की प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज ऑफ वुड, काष्ठ के लक्षण। The sap wood is white to pale brownish which is colour and heartwood golden brown to dark brown with deep brown streaks becoming dull on exposure. It is heavy narrow, it is heavy narrowly interlocked grained and medium textured. It can be air or clean seasons. The wood can be converted into ornamental veneers or commercial plywood of good quality. काष्ठ सम स्पष्ट रूप से परिधीय रस काष्ठ सेपवुड तथा केंद्रीय अंत्यकाष्ठ हार्टवुड में विभेदित होती है। रस काष्ठ हल्की पीली पेल ब्राउनिश होती है, हल्की पीली होती है, जबकि अंत्यकाष्ठ सुनहरी भूरी गोल्डन ब्राउन होती है, जिसमें गहरे रंग की लाइनें स्ट्रिक्स उसके अंदर होती हैं। काष्ठ खुरदरी तथा अंतर्ग्रंथिल ग्रेन वाली इंटरलॉक्ड ग्रेन इसके अंदर होते हैं। काष्ठ इसकी खुरदरी तथा अंतर्ग्रंथिल ग्रेन वाली होती है। वार्षिक वलय स्पष्ट होते हैं। ये विस्तृत छिद्रित प्रकार से वलय छिद्रित प्रकार की होती है। छिद्र सामान्य से बड़े आकार के तथा घेरे चिपचिपे पदार्थ से अवरुद्ध होते हैं। इसके काष्ठ में नमी लगभग 12% तक तथा इसका औसत वजन 780 किलोग्राम पर मीटर क्यूब होता है। शीशम की काष्ठ सामर्थ्य, स्थायित्व तथा प्रत्यास्थता के गुणों युक्त होती है, इसलिए ये हमारे लिए इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा यूज़फुल या बहुत अधिक उपयोगी होती है। ये आपको शीशम की वुड नज़र आ रही है, जिसमें आपको बाहर रस काष्ठ दिखाई दे रहा है, पेल येलोइश सा दिख रहा है रस काष्ठ, सेफवुड दिखाई दे रहा है। अंदर आपको इसके हार्टवुड अंत्य काष्ठ नजर आ रहा है, जो डार्क ब्राउनिश सुनहरा भूरा कलर का दिखाई दे रहा है आपको। अब हम इसके इकोनॉमिकली ये हमारे लिए कैसे इम्पोर्टेंट है, इसके हम यूजेस पे आते हैं। Sisoo is a high class furniture and cabinet wood widely used throughout North India.
जैसे हाई क्लास फर्नीचर बनते हैं और कैबिनेट बनते हैं, पूरे इंडिया में ये इसके लिए प्रसिद्ध है। On account of its great strength, elasticity and durability, it is highly valued as construction and general utility timber and is used for all the purpose for which Indian rosewood is employed in South. Carefully selected and manufactured plywood logs satisfied the specifications prescribed for aircraft, and for this purpose the wood form tree growing on canal banks and in plantation is considered to be the best. Sisam wood is suitable for making laminated skits. It can be worked into decorative ornament. It can be worked into decorative ornamental carvings. एक बार फिर मैं इसको रिपीट करती हूँ, इस ये हमारे लिए इकोनॉमिकली कैसे यूज़फुल है। नाव, बैलगाड़ियों, घोड़ा गाड़ियों, बोझा ढोने वाली अन्य गाड़ियों तथा कृषि यंत्रों, हल, जुआ आदि के निर्माण में इसकी वुड प्रयोग में आती है, शीशम की वुड प्रयोग में आती है। मकान के खिड़की, दरवाजे, फ्रेम, गर्डर निर्माण में इसका प्रयोग किया जाता है। बढ़िया किस्म का फर्नीचर, कैबिनेट व अन्य गृह सज्जा सामग्री निर्माण में इसका प्रयोग किया जाता है क्योंकि इस पर चमकदार पॉलिश होती है। खिलौने, वाद्य यंत्र, हुक्के की नलियाँ, चारपाइयों आदि का का निर्माण भी इसके द्वारा, शीशम के द्वारा किया जाता है। इसकी काष्ठ से उत्तम किस्म का कोयला बनाया जाता है तथा चारकोल का निर्माण किया जाता है। अंत्यकाष्ठ से प्राप्त तेल जो है वो चर्म रोगों, स्किन डिजीज तथा पशुओं के पाद रोग, फुट डिजीज उपचार में लाभकारी होता है। तरुण टहनियाँ तथा पत्तियाँ चारे के रूप में इसकी प्रयुक्त की जाती हैं। ये एक मूल्यवान फर्नीचर काष्ठ है। इससे महंगे, सुंदर, नक्काशीदार फर्नीचर बनाए जाते हैं जिस पर की आसानी से पॉलिश भी की जा सकती है। लकड़ी की विभिन्न वस्तुएं जैसे खिलौने, कंघे, खेलकूद की सामग्री, वाद्य यंत्र, हथौड़े, दस्ते आदि इससे बनाए जाते हैं।
पत्तियाँ व कोमल शाखाएँ इसकी चारे के रूप में प्रयोग में आती हैं। इस तरह शीशम जो है हमारे लिए इकोनॉमिकली इम्पोर्टेंट है। तो बच्चों, आज शीशम का ये लेसन कंप्लीट हुआ। इसको इस, एक बार बच्चों अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आपके लिए भी ये इम्पोर्टेंट चैप्टर है। थैंक यू सो मच बच्चों।